पवित्र शास्त्र, भजन सहीता, भजन 84 हे सिनाओं के यहोवा, तेरे निवास क्या ही प्रिय है। मेरा प्राण यहोवा के आंगनों की अभिलाशा करते करते मुर्छित हो चला। मेरा तन मन दोनों जीवते परमेश्वर को पुकार रहें। हे सेनाओं के यहोवा, हे मेरे राजा और मेरे परमेश्वर, तेरी वेदियों में गौरेया ने अपना बसेरा और शुपा बेनी ने घोसला बना लिया है, जिसमें वो अपने बच्चे रखें। क्या ही धन्य है वे जो तेरे भवन में रहते हैं, वे तेरी स्तुती निरंतर करते रहेंगे। क्या ही धन्य है वो मनुष्य जो तुझ से शक्ती पाता है और वे जिनको सियोन की सडक की सुधी रहती हैं। वे रोने की तराई में जाते हुए उसको सोतों का स्थान बनाते हैं। फिर बरसात की अगली वृष्टी उसमें आशिश ही आशिश उपजाती हैं। वे बल पर बल पाते जाते हैं। उनमें से हर एक जन सियोन में परमेश्वर को अपना मुँ दिखाएगा। हे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा मेरी प्रार्थना सुन। हे याकूब के परमेश्वर कान लगा। हे परमेश्वर हे हमारी ढाल दृष्टी कर और अपने अभिशिक्त का मुख देख। क्योंकि तेरे आंगनों में का एक दिन और कहीं के हजार दिन से उत्तम है। दुष्टों के डेरों में वास करने से अपने परमेश्वर के भवन की डेवड़ी पर खड़ा रहना ही मुझे अधिक भावता है। क्योंकि यहोवा परमेश्वर सूर्य और ढाल है। यहोवा अनुग्रह करेगा और महिमा देगा और जो लोग घरी चाल चलते हैं उनसे वो कोई अच्छी वस्तू रखन छोड़ेगा। हे सेनाओं के यहोवा क्या ही धन्य है वो मनुष्य जो तुछ पर भरोसा रखता है।